Hello friends, welcome back to my YouTube channel Unstoppable Education. और आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कैसे आप मूवीज़ के सबटाइटल का यूज़ करके अपनी इंग्लिश को इम्प्रूव कर सकते हो। सो फ्रेंड, एक बहुत ही बेहतरीन तरीका है इंग्लिश सीखने का। अगर आप भी अपनी इंग्लिश को इम्प्रूव करना चाहते हो और इंग्लिश अच्छे से बोलना चाहते हो तो इस वीडियो का एंड तक ज़रूर देखना। सो फ्रेंड, बिना किसी देरी के शुरू करते हैं आज की वीडियो और देखते हैं आज का अपना पहला सेंटेंस। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर ये बोल रही है कि लगता है आजकल तुम बहुत व्यस्त हो। इसे इंग्लिश में बोलेंगे it seems you are so busy these days. It seems you are so busy these days. So friend, यहाँ पर ये किससे फ़ोन पर बात कर रही है, कह रही है कि लगता है आजकल तुम बहुत व्यस्त हो। It seems you are so busy these days. मैंने तुम्हें कई बार कॉल की लेकिन तुमने कभी मेरी कॉल का जवाब नहीं दिया। I called you so many times but you never answered my call. I called you so many times but you never answered my call. कह रही है कि मैंने तुम्हें कई बार कॉल की लेकिन तुमने कभी मेरी कॉल का जवाब नहीं दिया। I called you so many times but you never answered my call. लगता है तुम मुझे भूल गई हो। You seem to have forgotten me. You seem to have forgotten me. कह रही है कि लगता है तुम मुझे भूल गई हो। You seem to have forgotten me. तो इसके जवाब में कह रही है नहीं वैसा कुछ नहीं है। No there is nothing like that. No there is nothing like that. नहीं वैसा कुछ नहीं है। No there is nothing like that. मैं बस अपने काम में बहुत व्यस्त थी। I was just too busy with my work. I was just too busy with my work. यानी मैं बस अपने काम में बहुत व्यस्त थी। I was just too busy with my work. So friend, यहाँ पे ध्यान से देखना, जब भी आपको किसी से बोलना हो कि मैं अपने काम में बहुत व्यस्त थी तो उसके लिए आप यूज़ करोगे विद my work. जैसे कि कह रहे हैं कि I was just too busy with my work, यानी मैं अपने काम में बहुत व्यस्त थी। देखो मुझे तुम सबसे कुछ कहना है, इसे इंग्लिश में बोलेंगे look I have something to say to all of you. Look I have something to say to all of you. देखो मुझे तुम सबसे कुछ कहना है। Look I have something to say to all of you. अगर मुझे कुछ हो जाए तो मेरे परिवार का ख्याल रखना। If anything happens to me take care of my family. If anything happens to me take care of my family. So friend, ये किसी मिशन पे जा रहा है, कह रहा है कि देखो मुझे तुम सबसे कुछ कहना है। Look I have something to say to all of you. अगर मुझे कुछ हो जाए तो मेरे परिवार का ख्याल रखना। If anything happens to me take care of my family. मैं तुम्हें फिर से देखकर बहुत बहुत खुश हूँ। इसे इंग्लिश में बोलेंगे I am so so delighted to see you again. I am so so delighted to see you again. यानी मैं तुम्हें फिर से देखकर बहुत बहुत खुश हूँ। I am so so delighted to see you again. तुम्हारे यहाँ होने से हम सब बहुत खुश हैं। सो फ्रेंड, कोई आया है इनके साथ, इनकी टीम ज्वाइन की है, तो ये कह रहा है कि तुम्हें हमारे साथ पाकर, यानी कि तुम्हारे यहाँ होने से हम बहुत खुश हैं। We are all so delighted to have you here. We are all so delighted to have you here. यानी तुम्हारे यहाँ होने से हम सब बहुत खुश हैं। We are all so delighted to have you here. क्या किसी को मुझसे कोई शिकायत है? सो फ्रेंड्स, यहाँ पर ये सबसे पूछ रहा है कि क्या किसी को मुझसे कोई शिकायत है। इसे इंग्लिश में बोलेंगे does anyone have a grievance against me.
Does anyone have a grievance against me, क्या किसी को मुझसे कोई शिकायत है? Does anyone have a grievance against me. देखो मुझे तुमसे कोई दिक्कत नहीं है। ये बोल रहा है कि look I got no problem with you, look I got no problem with you, देखो मुझे तुमसे कोई दिक्कत नहीं है। Look I got no problem with you. लेकिन मैंने हमेशा से अकेले काम करना पसंद किया है। But I have always preferred working alone, but I have always preferred working alone. लेकिन मैंने हमेशा से अकेले काम करना पसंद किया है। But I have always preferred working alone. इसीलिए मुझे तुम्हारी सहायता की ज़रूरत नहीं है। कह रहा है कि that's why I don't need your assistance, that's why I don't need your assistance, इसीलिए मुझे तुम्हारी सहायता की ज़रूरत नहीं है। That's why I don't need your assistance. अगर तुम्हें कुछ हुआ तो मैं मर जाऊंगी। यहाँ पर ये किससे कह रही है कि I would die if anything happen to you, I would die if anything happen to you, यानी अगर तुम्हें कुछ हुआ तो मैं मर जाऊंगी। I would die if anything happen to you. So, so friends ये एक सेकंड कंडीशनल सेंटेंस है, इसलिए हम इसे बोलेंगे I would die if anything happen to you, अगर तुम्हें कुछ हुआ तो मैं मर जाऊंगी। अपनी गलतियों के लिए मुझे दोष मत दो। Don't blame me for your mistakes, don't blame me for your mistakes. तो अपनी गलतियों के लिए कोई इसे दोष दे रहा है, इसे ब्लेम दे कर रहा है, तो कह रहा है कि don't blame me for your mistakes, यानी अपनी गलतियों के लिए मुझे दोष मत दो, वो तुम्हारी गलती थी मेरी नहीं। That was your mistake not mine, that was your mistake not mine, यानी वो तुम्हारी गलती थी मेरी नहीं। That was your mistake not mine. लेकिन मैंने कभी उसे झूठ बोलते नहीं सुना। But I have never heard him tell a lie, but I have never heard him tell a lie, यानी मैंने उसे कभी झूठ बोलते हुए नहीं सुना। But I have never heard him tell a lie. चलो चलें इससे पहले कि बहुत देर हो जाए। Let's go before it's too late, let's go before it's too late, यानी चलो चलें इससे पहले कि बहुत देर हो जाए। Let's go before it's too late. तुमने देखा ना क्या हुआ, ये किससे कह रहा है कि तुमने देखा ना क्या हुआ। You saw what happened, you saw what happened, तुमने देखा ना क्या हुआ। You saw what happened. तुमने बेवजह अभी एक आदमी को मार दिया। You just killed a man for no reason, you just killed a man for no reason, तुमने बेवजह, तुमने बेवजह भी एक आदमी को मार दिया। You just killed a man for no reason. तुम अच्छे से जानते हो मुझे वैसा करना पड़ा। You know very well I had to do that, you know very well I had to do that. तो इसने अभी किसी आदमी को मार दिया है, किसी बेगुनाह को मार दिया है, तो इससे कह रहा है कि you just killed a man for no reason, तुमने बेवजह, बेवजह भी एक आदमी को मार दिया। तो अपनी जान बचाने को कह रहा है कि you know very well, तुम अच्छे से जानते हो, I had to do that, मुझे वैसा करना पड़ा। जो तुमने किया वो गलत था, तुम जानते हो। What you did was wrong, you know that, what you did was wrong, you know that, जो तुमने किया वो गलत था, तुम जानते हो। What you did was wrong, you know that. काश तुमने मुझे तभी सच बता दिया होता। I wish you had told me the truth then, I wish you had told me the truth then, यानी काश तुमने मुझे तभी सच बता दिया होता। I wish you had told me the truth then.
मुझे नहीं पता था तुम इतना अच्छा खाना बना सकती हो। I didn't know you could cook so well. I didn't know you could cook so well. तो यहाँ पर ये अपनी वाइफ की तारीफ कर रहा है, कह रहा है कि I didn't know, मैं नहीं जानता था, you could cook so well, तुम इतना अच्छा खाना बना सकती हो। सो फ्रेंड, आज की वीडियो में इतना ही। ज़रूर बताना आपको वीडियो कैसी लगी। अगर आपको वीडियो थोड़ी सी भी यूज़फुल लगी हो तो हमारी इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, क्योंकि आपके एक लाइक से हमें मोटिवेशन मिलती है इसी तरह की वीडियोस बनाने की। सो फ्रेंड, अगर आप भी इसी तरीके से प्रैक्टिस करना चाहते हो, रेगुलर इसी तरीके से प्रैक्टिस करना चाहते हो, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना, क्योंकि इस चैनल पर इस तरह की वीडियोस हम रेगुलर अपलोड करते रहते हैं। सो फ्रेंड, ये काफ़ी यूज़फुल सेंटेंस है, हो सके तो ये नोट डाउन कर लेना, याद कर लेना, क्योंकि ये सेंटेंस आपकी डे टू डे लाइफ में बहुत काम आएंगे जब कभी भी आप इंग्लिश बोलने की कोशिश करोगे। सो फ्रेंड, ज़रूर बताना आज की वीडियो कैसी लगी and thank you so much for watching this video friends.